शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय व अस्पताल में एक बड़ा हादसा होते होते टल गया। सुबह के समय यहां के किडनी यूनिट में लगी ऑक्सीजन पाइपलाइन का ज्वाइंट निकलने से वार्ड में ऑक्सीजन फैलने लगा था। इससे हड़कंप मच गया। इसकी जानकारी मेडिकल प्रशासन को मिलते ही तुरंत वहां के मरीजों को वार्ड क्रमांक इक्यावन सर्जिकल आईसीयू में शिफ्ट किया गया। पेश है हमारे संवाददाता संजय मेरे, इनकी एक ग्राउंड रिपोर्ट मेडिकल से, आइए देखते हैं।
मिली जानकारी के अनुसार मेडिकल के किडनी यूनिट में चार मरीज भर्ती थे और वे सभी ऑक्सीजन पर थे। सुबह नौ बजे के करीब यहां की पाइपलाइन को टर्न ऑफ करते समय जॉइंट निकल गया था, जिसकी वजह से ऑक्सीजन लीक होने लगा। संबंधित कर्मचारी ने तुरंत इसकी जानकारी मेडिकल प्रशासन को दी, तो वहीं दूसरी तरफ वार्ड में ऑक्सीजन का फैलाव होने से हड़कंप मच गया। हालात को देखते हुए सबसे पहले वहां के चार मरीजों को वार्ड क्रमांक इक्यावन सर्जिकल आईसीयू में शिफ्ट किया गया। ये सभी मरीज ऑक्सीजन पर थे। सूत्रों ने बताया कि ऑक्सीजन लीक होने के बाद उसे तुरंत सुधारा नहीं जा सकता था। जिस पाइपलाइन का जॉइंट निकला है वह कॉपर की है, उसे गर्म कर सुधारना पड़ता है, इसलिए ये काम सोमवार को भी नहीं हो पाया। मंगलवार को शट डाउन कर इसे सुधारा जाने वाला था। फिलहाल वहां का नोजल बंद कर दिया गया है। मेडिकल के अन्य सूत्रों ने बताया कि इस पाइपलाइन की मरम्मत के लिए चंद्रपुर से एक की मंगाई गई है। मंगलवार को वह पहुंच जाएगी, इसके बाद ही उसे सुधारा जा सकता है। गौरतलब रहे कि मेडिकल की ऑक्सीजन पाइपलाइन काफी पुरानी होने के कारण बार-बार उसकी मरम्मत करनी पड़ती है। INBCN NEWS के लिए कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ संजय मीरे, बीसी news nagpur.